हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel legal help in Hindi में। फ्रेंड्स, आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के एक बड़े अहम फैसले के ऊपर जो कि आज 25 सितंबर 2018 को आया है, जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि दागी नेता आरोप तय होने के बाद भी लड़ सकेंगे चुनाव। दागी नेताओं को चुनाव लड़ने से रोकने की याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ ने यह फैसला सुनाया है। कोर्ट ने कहा है कि दागी विधायक, सांसद, नेता आरोप तय होने के बाद भी चुनाव लड़ सकेंगे। पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट ने याचिका दायर करके मांग की गई थी कि गंभीर अपराधों में जिसमें कि सज़ा पाँच साल से ज़्यादा है और अगर किसी व्यक्ति के खिलाफ आरोप तय होते हैं तो उसको चुनाव लड़ने पर रोक लगाई जाए। उसी याचिका की सुनवाई करते हुए मंगलवार यानी कि आज सुप्रीम कोर्ट ने प्रधान न्यायाधीश दीपक मिश्रा ने कहा कि किसी भी नेता के खिलाफ चार्जशीट के आधार पर कार्रवाई नहीं की जा सकती। कोर्ट ने अपना फैसला सुनाते हुए Chunav ayog को निर्देश दिए हैं कि वो राजनेताओं की आपराधिक गतिविधियों की जो भी रिपोर्ट है वो अपनी वेबसाइट पर डालें, जिससे इस बात की जानकारी प्राप्त की जा सके कि नेता ने कितने अपराध किए हैं और कितने अपराधों के लिए उसे सज़ा हुई है। कोर्ट ने इसकी बाबत कुछ गाइडलाइंस भी जारी की हैं, जिसमें कि कहा है हर पार्टी के चुनावी उम्मीदवार को अपने आपराधिक रिकॉर्ड की जानकारी देनी होगी। दूसरा ये कि राजनीतिक पार्टियों को नेताओं के अपराध की जानकारी वेबसाइट पर डालनी होगी। तीसरा ये कि सरकार कानून बनाए ताकि आपराधिक रिकॉर्ड के लोगों की राजनीतिक में एंट्री रोकी जा सके। और इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने संसद के ऊपर कानून बनाने की जिम्मेदारी डाल दी। राजनीति के अपराधीकरण को खतरनाक बताते हुए सुप्रीम कोर्ट ने संसद को इसके लिए कानून बनाने की जिम्मेदारी सौंपी है। कोर्ट ने कहा कि राजनीति में पारदर्शिता बड़ी चीज़ है, ऐसे में राजनेताओं को अपराध में संलिप्त होने से बचना चाहिए। पिछली सुनवाई में Chunav ayog ने इस मांग का समर्थन करते हुए कहा था कि हम 1997 में और law कमीशन 1999 में जनप्रतिनिधित्व कानून में बदलाव की सिफारिश कर चुके हैं, लेकिन सरकार बदलाव नहीं करना चाहती। इससे पहले पांच जजों की संविधान पीठ ने केंद्र सरकार से पूछा था कि क्या Chunav ayog को ये शक्ति दी जा सकती है कि वो आपराधिक पृष्ठभूमि वाले उम्मीदवार को चुनाव में उतारे तो उसे चिन्ह देने से इनकार कर दे। केंद्र सरकार ने इसका विरोध करते हुए कहा था कि ये चुने हुए प्रतिनिधि ही तय कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र से कहा था कि हम अपने आदेश में ये जोड़ सकते हैं कि अगर अपराधियों को चुनाव में प्रत्याशी बनाया गया तो उसे चुनाव चिन्ह ना जारी करा जाए। केंद्र सरकार ने कहा था कि अगर ऐसा किया गया तो राजनीतिक दलों में विरोधी एक दूसरे पर आपराधिक केस करेंगे। संविधान पीठ ने कहा कि कोर्ट संसद के क्षेत्र अधिकार में नहीं जा रहा। जब तक संसद कानून नहीं बनाती तब तक हम Chunav ayog को आदेश देंगे कि आपराधिक पृष्ठभूमि वाले लोगों को चुनाव चिन्ह ना दिया जाए।
कोर्ट ने कहा था कि पार्टी को मान्यता देते वक्त Chunav ayog कहता है कि पार्टी को कितने वोट लेने होंगे। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ उस याचिका पर सुनवाई चल रही थी जिसमें मांग की गई है कि गंभीर अपराधों में जिसमें कि सज़ा पाँच साल से ज़्यादा है, अगर किसी व्यक्ति के खिलाफ आरोप तय होते हैं तो उसको चुनाव लड़ने पर रोक लगाई जाए। इसी के बाबत मार्च 2016 में सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला पांच न्यायाधीश की संविधान पीठ को विचार के लिए भेजा था। इस मामले में अश्विनी कुमार उपाध्याय के अलावा पूर्व मुख्य चुनाव आयोग जे एम लिंगदोह और एक दूसरे एनजीओ की याचिकाएं भी पेंडिंग पड़ी हैं। तो फ्रेंड्स, ये था सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा ही अहम फैसला दागी नेताओं के ऊपर कि वो चुनाव लड़ सकते हैं या नहीं। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.